दोस्तों आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत welcome है आपके अपने चैनल target win fantasy पर। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Pondicherry women's T ten league का जो इलेवेंथ मैच खेला जाने वाले दोस्तों कल सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट में। तो उस मैच के प्रीव्यू स्टैट्स एनालिसिस के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों क्लियरली अगर आपको बताऊँ तो ये इलेवेंथ मैच नहीं है, ये एक सेमीफाइनल मैच है, क्योंकि यहाँ से जो टीम जीतेगी वो जाएंगे फाइनल में। तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है दोनों टीम्स के लिए। तो हम लोग देखेंगे इसी टीम की तरफ से कौन-कौन से प्लेयर अच्छा रहेगा आपके लिए फैंटेसी टीम्स बनाने में आपकी हेल्प करेगी। उसी के साथ दोस्तों ग्रैंड लीग जिताने में आपके मदद में आएंगे। तो दोस्तों कुछ स्टैट्स देख लेंगे कि ये मैच कहाँ पर होने वाला है। सी ए पी ग्राउंड थ्री, जहाँ पर, आ, मेंस का भी लीग हुआ है और वुमेंस का भी लीग वहाँ पर होने वाला है। और, आ, वेदर बिल्कुल क्लियर रहेगा दोस्तों, बारिश के कोई चांसेस नहीं रहे। और दोनों टीम्स की बात करें तो एंजल वुमेन्स की जो टीम है लास्ट पाँच मैच खेले, उनमें से तीन जीते। और जो, अ, डायमंड्स वुमेन्स की टीम है लास्ट पाँच मैच खेले और उनमें से दो जीते। और, अ, लास्ट मैच डायमंड्स वुमेन्स ने हार करा रहा है, एंजल वुमेन्स ने जीत करा रहा है। तो एक एक्स्ट्रा एडवांटेज रहेगा किसके पास, आपको समझ आ गए, एंजल वुमेन्स के पास। तो, आ, अब आपको बताएंगे कि प्लेयर स्टेट्स क्या है, जिसके थ्रू आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपको, आ, स्पेशली कौन से प्लेयर्स को मस्ट पिक करना है। उसके बाद ग्रैंड लीग के तो अलग-अलग ऑप्शन आपको बता ही देंगे लास्ट में। और दोस्तों एक बात आपको बताऊंगा कि एवरेज स्कोर यहाँ पर बन रहा है अस्सी के ऊपर, मतलब अस्सी प्लस यहाँ पर एवरेज स्कोर बन रहा है। और पिच बैलेंस्ड ही रहेगा, विकेट्स भी गिरेंगे, रन्स भी थोड़े बहुत बनेंगे। अस्सी रन्स का मतलब लगभग ठीक ठाक ही स्कोर जा रहा है वुमेन्स के लिए। तो, आ, उतना ज़्यादा स्कोर वुमेन्स की टीम में बनते नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पर स्कोर ठीक ठाक बन रहा है। और, आ, सबसे पहले यहाँ पर एंजल वुमेन्स की बात करें, लास्ट मैच में असा सोवना और, आ, युवश्री कार्तिकेयन दोनों ओपनिंग करी थी। देखिए कहाँ पे मिलेगा आपको, आ, युवश्री कार्तिकेयन यहाँ पे है बैटिंग सेक्शन पे। इन्होंने लास्ट मैच पे देखिए जल्दी आउट हो गए थे, चार गेंद खेले और छः रन बनाए सिर्फ। और, आ, आशा शोभना कहाँ पर मिलेगा देख लीजिए थोड़ा सा, ए, यहाँ पर देखिए शोभना आशा जो ऑलराउंडर सेक्शन पे है, सिर्फ बारह गेंद खेल के दो सौ के ऊपर स्ट्राइक रेट लेके उनतीस बनाया है दोस्तों। ये फिर से एक बार आपके लिए मस्ट पिक रहना चाहिए, क्योंकि प्लेयर बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छी तरीके से खेल रहा है। और तमन्ना निगम दोस्तों कहाँ पे मिलेगा, ऑलराउंडर सेक्शन में हमारे टीम पर भी थे लास्ट मैच पे, छब्बीस गेंद खेले अड़तालीस रन बनाए। हमने आपको वीडियो में भी बताया था कि ये प्लेयर आपको ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से वन डाउन खेल रहा है, साथ में बॉलिंग करने का भी पूरे दो ओवर करने का भी चांसेस है, इसलिए ये वाले प्लेयर्स को आपको छोड़ना बिल्कुल नहीं चाहिए। आप चाहो तो आ, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बना सकते हो, वो एक अलग बात है, लेकिन टीम के अंदर मास्ट रखिए। लास्ट मैच में तो इनका सिलेक्शन आप देख सकते हैं, एक बार दिखाऊंगा आपको। देखिए सिक्सटी नाइन परसेंट थे, उसके बाद जब हमने टीम बनाई थी वहाँ पर इक्कीस के कुछ आसपास थे, लेकिन जब मैच शुरू हुए तो यहाँ पर देखिए इनका eighty seven point three three percent selection हो गया है। क्योंकि दोस्तों लोगों ने देखा कि ये प्लेयर किस तरह से इनके पास जो है एबिलिटी है, किस तरह से चांसेस इनको मिलेगा, उसके आ, हिसाब से टीम्स बनाते हैं लोगों ने। आ, उसके बाद देखिए शिवंती गुप्ता कहाँ पे मिलेगा, बैटिंग में है ऊपर, लेकिन उतना बढ़िया कुछ नहीं करे, लास्ट मैच पे सिर्फ दस रन बनाए। तो ये कुछ थे बैटिंग परफॉर्मेंसेस एंजल वुमेन्स की तरफ से। अब देखें बॉलिंग में कौन से प्लेयर कैसे परफॉर्मेंस किए थे। फिर एक बार आएंगे तमन्ना निगम के नाम, बाय डिफॉल्ट कप्तानी के चॉइस बनने वाले इस मैच पे। दो बार बॉलिंग करे, नौ रन दे के एक विकेट निकाले, मतलब आप समझ सकते हो साढ़े चार के आसपास इकोनॉमी रहे थे इनके बॉलिंग में। तो आप भी आपकी टीम के अंदर ट्राई करें। अनन्या हेगड़े उसके ऊपर ही है, दो बार बॉलिंग करे, सत्रह रन दे के एक विकेट इन्होंने भी निकाले। और उसके बाद अगर बात करें रोहिणी माने, मिलेगा आपको शायद बॉलिंग सेक्शन में, रोहिणी माने यहाँ पे है, ऑफ ब्रेक बॉलिंग इन्होंने भी करते हैं। दो बार बॉलिंग करें, थोड़ा सा एक्सपेंसिव रहते, तेईस रन खाए गए थे और एक विकेट इन्होंने भी निकाले। दूसरे टीम के सिर्फ तीन ही विकेट निकल पाए थे एंजल वुमेन्स। और दोस्तों ये तो गई आपके लिए एंजल वुमेन्स की तरफ से प्लेयर परफॉर्मेंसेस। आप आपको बताएंगे डायमंड वुमेन्स की तरफ से कौन से प्लेयर कैसे परफॉर्मेंस किया था लास्ट मैच पे। तो आ, पहले टॉप ऑर्डर की बात कर रहे थे बैटिंग में, गौतमी नायक, कविसा एलिया पेरुमल दोनों मिलकर ओपनिंग करी थी। गौतमी नायक कहाँ पे मिलेगा आपको ऑलराउंडर सेक्शन में, इन्होंने अच्छे करे लास्ट मैच पे, चौंतीस रन बनाए थे, तीस गेंद खेल के, थोड़ा सा ज़्यादा बॉल खेल गए लेकिन फिर भी ठीक है क्योंकि एक अच्छे खासे रन बनाकर गए अपने टीम के लिए। कविसा एलिया पेरुमल मिलेगा आपको बैटिंग सेक्शन में, यहाँ पर देखिए के एलिया पेरुमल सी अट्ठारह गेंद खेले और चौबीस रन बनाए, ठीक ठाक इन्होंने भी खेले थे। उसके बाद यहाँ पर देखिए सलोनी डंगोरे, सलोनी डंगोरे मिलेगा आपको कहाँ पे, बॉलिंग सेक्शन पर मिल सकता है। हाँ यहाँ पे देखिए ये है प्रॉपर बॉलिंग सेक्शन पे, लेकिन बैटिंग में वन डाउन खेल रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। आपकी टीम पर मास्ट पिक रखना चाहिए। तेरह गेंद खेल के लास्ट मैच में बनाए थे अट्ठारह रन, ये भी ठीक ठाक चॉइस रहेगा मेरे हिसाब से। और अब बात करें बॉलिंग सेक्शन की, आ, लास्ट मैच पे दोस्तों दो दो ओवर कौन डाले थे, गौतमी नायक दो ओवर डाले थे लास्ट मैच पे, लेकिन विकेट्स नहीं मिले थे इनको, थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो गए थे, बीस रन बनाए दे दिए थे लास्ट मैच पे दो ओवर बॉलिंग डाल के। उसके बाद अगर बात करें आ, जी मुरुगेसन, जी मुरुगेसन आपको कहाँ पे मिलेगा, अब हाँ यहाँ पे देखिए जी मुरुगेसन, पूरा नाम अगर बताएं तो गकुल नंदिनी मुरुगेसन, दो ओवर बॉलिंग करे, अठारह रन दे के विकेटलेस इन्होंने भी गए हैं। तो फिर बात करते हैं दोस्तों आकाश भरत, अक्षय भरद्वाज भी आपको कहाँ पर मिलेगा, यहाँ पे देखिए ये भरद्वाज भी, इन्होंने लास्ट मैच पे एक ओवर बॉलिंग डाले थे, सोलह रन खाए और एक विकेट निकाले। फिर देखिए सलोनी डंगोरे जो कि वन डाउन बैटिंग करते हैं, साथ में बॉलिंग में बहुत ही अच्छे बॉलिंग परफॉर्मेंस दिया था, दो ओवर बॉलिंग करे, सात रन देके सिर्फ आ, दो विकेट निकाले, बहुत ही अच्छे बॉलिंग परफॉर्मेंस थी ये अपने टीम के लिए। और श्रीमेरा चंद्रशेखरन कहाँ पे मिलेगा ये आपको, ऑलराउंडर सेक्शन पर मिल सकते हैं। हाँ, यहाँ पे देखिए S G C G C C Chandrasekaran जो है, इन्होंने एक ओवर बॉलिंग करे, सिर्फ नौ रन दे के एक विकेट निकाले, तो ये भी ठीक ठाक चॉइस आपके लिए रहेगा। दोस्तों अगर एक चीज़ आप समझिए कि टी टेन लीग है तो यहाँ पर अगर कोई भी बॉलर दस के नीचे रन खा रहा है मतलब बहुत बढ़िया है। नौ साढ़े नौ के आसपास अगर उनकी इकोनॉमी रहे तो वो मतलब कोई दिक्कत की बात नहीं, वो बहुत ही अच्छे होते हैं। और उसके बाद देखिए कभी से एलिया पेरिमल, इन्होंने दो ओवर बॉलिंग करे, बारह रन दे के विकेट लेस गए, मतलब छः की इकोनॉमी रहे थे। बहुत ही अच्छे बॉलिंग परफॉर्मेंस आप कह सकते हो, क्योंकि जहाँ पर एक बॉलर ने रन कम खाते हैं और विकेट्स नहीं निकाले तो भी फिर भी ठीक है, प्रेशर क्रिएट होता है और दूसरे बॉलर्स को विकेट्स मिलते हैं। आ, ऐसे कुछ थे दोस्तों ये आ, जो है डायमंड वुमेन्स की तरफ से प्लेयर परफॉर्मेंसेस लास्ट मैच का, जो आपको थोड़ा सा नोट डाउन करना चाहिए। मतलब ये वाले प्लेयर्स को आपको देखना चाहिए कि इन्होंने ही हर एक मैच में लगभग अच्छे परफॉर्मेंस कर रहा है। तो दोनों टीम्स के ही परफॉर्मेंस हमने आपको बता दिए। तो आप देखिए यहाँ पर आ, टीम बनाएंगे मिलके ही। देखिए बी रघावी का विकेट कीपर स्थान पर रहेगा और जे जे इलुमलाई या फिर एस लिंसी टी जे, इनमें से जो भी खेलेंगे आप ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई करें, अगर ट्राई करना चाहे तो। स्मॉल लीग के लिए उतना अच्छा चॉइस नहीं रहेगा मेरे हिसाब से। अब बैटिंग सेक्शन पर देखिए दोस्तों एस गुप्ता है, शिवंती गुप्ता, जीएल पर ट्राई करें। बी निहारिका हमने आपको नहीं कहूँगा क्योंकि बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है, तो इसलिए थोड़ा सा डाउटफुल रहेगा ये। लेकिन शिवंती गुप्ता जो है टू डाउन खेलेंगे और लास्ट मैच में भी थोड़ा सा दस रन बनाकर गए थे। बॉलिंग मतलब ज़्यादा टाइम इनको खेलने को नहीं मिले थे, ऊपर वाले जो ओपनिंग और वन डाउन थे उन्होंने ज़्यादा बॉल खेल गए थे। इसलिए दोस्तों आपको, आप चाहो तो ग्रैंड लीग के अंदर शिवंती गुप्ता को ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ से दो जो डिफ़ॉल्ट पिक हमारी टीम पर रहेगा, कविसा एलिया परिमल, उसी के साथ युवश्री कार्तिकेयन, ये पाटीदार, एस के, अंजना बी, यर्स, ये सारे प्लेयर्स को आप ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई करें। देखिए दोस्तों अंजना बी जो है लास्ट ईयर जब हमने ये लीग कवर किया था ये प्लेयर बहुत अच्छे परफॉर्मेंस देते थे, मिडिल ऑर्डर में बैटिंग साथ में दो ओवर बॉलिंग भी करते थे, लेकिन इस बार हो सकता है कोई इंजरी का इशू है इसलिए बॉलिंग नहीं करा रहा है। और यशिका प्रेम कुमार पंडे, ये भी एक बाय डिफ़ॉल्ट ग्रैंड लीग के चॉइसेस रहेगा आपके लिए, क्योंकि बॉलिंग बैटिंग दोनों से आपको कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए गौतमी नायक रहेगा, साथ में एक और ओपनर शोभना आशा, चंद्रशेखरन रहेगा, साथ में अनन्या हेगड़े और तमन्ना निगम। पांच ऑलराउंडर्स को हमारे टीम पर हमने ऑलरेडी यहाँ से पिक कर लिया। जो पाल पांच ऑलराउंडर्स यहाँ पर हमने पिक किए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चॉइस आपके इस मैच पर रहने वाला है, आ, क्योंकि टी टेन है, यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर्स ऑलराउंडर्स को ही आपको टीम पे लेके चलना पड़ेगा। आप ज़्यादा बैटर से फिर बॉलर्स के ऊपर भरोसा करोगे तो आपको आ, उतना ज़्यादा सक्सेस नहीं मिलने वाले हैं। वेल मुरुगन जी या फिर कोई भी अगर खेले वी एस, इनको आप ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई करें, स्मॉल लीग पर उतना बढ़िया चॉइस नहीं रहेगा। और बॉलिंग में दोस्तों देखिए यहाँ पर एस डंगोरे मास्ट पिक, रोहिणी माने और यहाँ से एक तो है भरद्वाज, दूसरे यहाँ पर जी मुरुगेसन। इन दोनों में से किसी एक के साथ आप जाइए। हम यहाँ पर फिलहाल जाएंगे भरद्वाज के साथ क्योंकि हमको सेफेस्ट चॉइस से जाना है। और ग्रैंड लीग में अगर आप बात करेंगे तो कैप्टन वाइस कैप्टन में सिर्फ रोटेशन होगा, प्लेयर्स के अंदर उतना ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं होने वाले हैं। और यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होगा हमारे टीम का, सबसे सेफेस्ट चॉइस है आ, शोभना आशा और तमन्ना निगम, दोनों रहेगा वन साइडेड। आप चाहो तो गौतमी नायक के साथ जा सकते हो, इस डंगोरे को भी ट्राई कर सकते हो। टीम को सेव करके अभी आपको यहाँ से प्रीव्यू दिखाएंगे और थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर देंगे। तो देखिए राघवी का है विकेट कीपिंग सेक्शन पे इलिया पेरुमल, वेस्टी कार्तिकेयन, तमन्ना निगम, चंद्रशेखरन, शोभना आशा, गौतमी नायक, अनन्या हेगड़े, एस डंगोरे, रोहिणी माने और ए भरद्वाज। तो फिलहाल टीम का कप्तान वाइस कप्तान कौन है? शोभना आशा और तमन्ना निगम। ग्रैंड लीग की बात करें तो आप इसी कॉम्बिनेशन के साथ जाइए, मतलब उतना ज़्यादा चेंजेस नहीं कीजिए। युवश्री कार्तिकेयन, कबीर इलिया पेरुमल, चंद्रशेखरन, गौतमी नायक, डंगोरे और रोहिणी माने, इन छह प्लेयर्स के साथ ही आप रोटेशन करते हुए कैप्टन वाइस कैप्टन बनाइए और ग्रैंड लीग के अलग अलग टीम्स बनाइए, तभी आपके पास ग्रैंड लीग जीतने के चांसेस बढ़ेंगे। क्योंकि दोस्तों ये जो वुमेन्स का टी टेन लीग है यहाँ पर ज़्यादा चेंजेस करने का कोई ज़रूरत आपको नहीं है। तो फिलहाल ये रहेगा आपके लिए एक डेमो टीम। फाइनल टीम्स के लिए अभी का भी आप हमारा telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको telegram channel की लिंक मिल जाएगी। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।